मंत्री तलसानी ने कहा है कि उप्पल बगायत में आज ईसाई भवन का शिलान्यास किया जाएगा। मंत्री ने कहा है कि Telangana सरकार आने के बाद सीएम केसीआर के नेतृत्व में Telangana सरकार सभी त्योहारों का आयोजन कर रही है। बीआरएस राष्ट्रीय नीति और राष्ट्रीय कार्यदल की घोषणा एक ही दिन की जाएगी। कार्यालय के उद्घाटन कार्यों की देखरेख के लिए सीएम की यात्रा के मद्देनजर मंत्री निरंजन रेड्डी और सांसद संतोष कुमार पहले दिल्ली गए हुए हैं। हालांकि केसीआर ने इस कार्यक्रम में सभी मंत्रियों, सांसदों, विधायकों, एमएलसी और संबंधित जिलों के नेताओं को लाने का आदेश दिया है। लगता है सुबह से ही अधिवक्ता की मौजूदगी में अधिकारियों के सवालों का जवाब मिल गया है। बताया जा रहा है कि सीबीआई अधिकारियों ने दोपहर के भोजन के बाद अधिवक्ता को बाहर भेज दिया और कविता से अलग से पूछताछ की है। सीबीआई जांच के बाद कविता प्रगति भवन गई। कविता ने सीबीआई अधिकारियों द्वारा पूछे गए सवालों के बारे में केसीआर को बताया। आज सीबीआई अधिकारियों ने उनसे सात घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की है और उन्हें इक्यानवे सीआरपीसी के तहत नोटिस भेजा। उन्होंने उसे सुनवाई के लिए आने का निर्देश दिया है। सीबीआई अधिकारियों ने कहा है कि जल्द ही जांच की तारीखों की घोषणा की जाएगी। बताया जाता है कि कविता को दिल्ली शराब घोटाले के सिलसिले में आज की जांच के दौरान सीबीआई अधिकारियों द्वारा मांगे गए दस्तावेज या डिजिटल उपकरण जमा कराने होंगे। इक्यानवे सीआरपीसी के तहत नोटिस प्राप्त करने वाले व्यक्ति को जांच अधिकारी के सामने पेश होना होगा। ऐसा लगता है कि कविता ने अपने कानूनी विशेषज्ञों के साथ बैठक में सीआरपीसी इक्यानवे के तहत नोटिसों पर चर्चा की है। फिर वे सीधे घर चली गई। हालांकि उन्होंने सीबीआई जांच या केसीआर से मुलाकात को लेकर मीडिया से कोई बात नहीं की। इस क्रम में कविता के आवास के पास भारी पुलिस बल का बंदोबस्त किया गया। उधर सीबीआई के डीआईजी राघवेंद्र के मार्गदर्शन में अधिकारियों ने तैयार प्रश्नावली के सामने कविता से पूछताछ की है। राज्यपाल ने इन मैचों को रुचि से देखा और दिव्यांग क्रिकेटरों को प्रोत्साहित किया। उन्होंने विजेताओं को पुरस्कार वितरित किए। अवसर पर कहा गया कि दिव्यांग हर किसी की तरह क्रिकेट खेल रहे हैं और उनकी दिव्यांगता उनकी प्रतिभा से कम है। राज्यपाल ने हैप्पी कप के आयोजकों को बधाई दी है।
इस मैदान को दिया जाए और आईसीसीएल जब भी दिव्यांग खिलाड़ियों का मैच करवाती है।
केसीआर ने कहा है कि वह राज्य के ईसाइयों के लिए किए गए वादे के अनुसार ईसाई भवन चर्च बनाने के लिए सभी कदम उठा रही है। मंत्री तलसानी ने मारेडपल्ली स्टेट अपने निवास पर विभिन्न ईसाई संगठनों और पादरियों के साथ क्रिसमस समारोह के आयोजन की समीक्षा की है। उन्होंने याद दिलाया कि सरकार ने उप्पल बगावत में दो एकड़ जमीन आवंटित की है। तलसानी ने खुलासा किया है कि भवन निर्माण के लिए सरकार ने दो करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। उन्होंने बड़ी संख्या में ईसाई भाइयों से शिलान्यास कार्यक्रम में शामिल होकर इसे सफल बनाने का आह्वान किया है। बीजेपी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डी के अरुणा ने कहा है कि सीबीआई से बीआरएस के नेता डरे हुए हैं। जब कोई गलत काम नहीं किया है तो डरने की कोई बात नहीं है। उन्होंने कहा है कि पुलिस प्रदेश में व्यवस्थाओं को ठप कर रही है। बीआरएस नेता सत्ता की व्यवस्था का गलत इस्तेमाल कर रही है। सरकार को ऐसा काम नहीं करना चाहिए।
इस महीने की तेरह तारीख को दिल्ली चलो कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए बीसी एसोसिएशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष आर कृष्णैया ने विधानसभा में बीसी को 50 फीसदी आरक्षण देने की मांग की है।
बीसी संघों ने इस महीने की तेरह तारीख को चलो दिल्ली सांसद घेराव कार्यक्रम का समर्थन किया है। आर कृष्णैया ने सुझाव दिया है कि हमें राजनीतिक दलों की परवाह किए बिना बीसी बिल के खिलाफ लड़ना चाहिए।
बीजेपी महिला मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष गीता मूर्ति ने कहा है कि सबूत मिलने पर ही केंद्रीय जांच एजेंसियां जांच करती है।
उन्होंने कहा है कि जांच एजेंसियां यह पता लगाएगी कि अपराधी कौन है, लेकिन टीआरएस नेता जांच पूरी होने तक बिना रुके बेमतलब की बातें कर रहे हैं और वे राजनीतिक लाभ का अवसर ढूंढ रहे हैं। बीजेपी राष्ट्रीय महिला मोर्चा के अध्यक्ष ने कहा है कि एमएलसी कविता का नाम मनीष सिसोदिया के खिलाफ दर्ज एफआईआर में होने पर ही सीबीआई अधिकारियों द्वारा पूछताछ की जा रही है।
सीपीआई नारायण ने टीआरएस नेता एमएलसी कविता से सीबीआई अधिकारियों द्वारा उनसे पूछताछ के दृश्यों को सीधा प्रसारण करने की मांग की है।
नारायण चाहते हैं कि जनता कविता से पूछे गए सवालों और उनके द्वारा दिए गए जवाबों को जाने। उन्होंने राय व्यक्त की है कि यह जनता और नेताओं के लिए उपयोगी साबित होगा।
सीपीआई राज्य सचिव कुनमनेनी संबाशिवराव ने आरोप लगाया है कि बीजेपी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार विपक्षी दलों द्वारा शासित राज्यों में नेताओं को निशाना बना रही है और केंद्रीय जांच एजेंसियों के साथ छापेमारी करवा रही है।
आलोचना की गई है कि प्रदेश में टीआरएस नेता पर आईटी छापेमारी कर भाजपा में शामिल करने की साजिश रच रहा है। बंडी संजय के कमेंट्स भी यही साबित करते हैं। कुनमनेनी में एमएलसी कविता की सीबीआई जांच पर सवाल उठाए हैं।
वाईएसआरटीपी प्रमुख वाईएस शर्मिला ने कहा है कि वाईएसआर की लड़की को केसीआर द्वारा पिंजरे में रखा जाना शर्मनाक है। फिलहाल अस्पताल में उनका इलाज किया जा रहा है। संदर्भ में उन्होंने वीडियो जारी किया है।
उन्होंने कहा है कि भले ही हाईकोर्ट ने उन्हें पदयात्रा करने की अनुमति दी है, लेकिन केसीआर अदालत के आदेशों का सम्मान नहीं कर रही है। अनशन करते समय उन्हें और उनके कार्यकर्ताओं को बंदी बना लिया गया था।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कोंडा सुरेखा ने टीपीसीसी प्रमुख रेवंत रेड्डी से मुलाकात की है। पीसीसी कार्यकारी समिति को इस्तीफा देने के इच्छुक पत्र रेवंत को सौंपा गया। सुरेखा ने रेवंत को समझाया है कि वह पीसीसी कमेटी से असंतुष्ट होकर इस्तीफा दे रही है।
उन्होंने अपना नाम राजनीतिक मामलों की समिति में नहीं होने पर दुख व्यक्त किया। उन्होंने कहा है कि उनके जैसे वरिष्ठ नेता को पार्टी में उचित तरजीह नहीं दी जाती है। उन्होंने कहा है कि समिति में वरंगल जिले में एक भी नेता का नाम नहीं है। रेवंत रेड्डी ने सुरेखा को आश्वासन दिया कि वह इस मामले को एआईसीसी प्रमुख खड़गे की संज्ञान में लाएंगे और यह सुनिश्चित करेंगे कि पार्टी में उनकी अच्छी प्रतिष्ठा हो।
इंडियन कार रेसिंग लीग खत्म हो गई है। इस रोमांचक रेस में गॉड स्पीड कोची की टीम ने 417.5 अंकों के साथ पहला स्थान हासिल किया है। तीन सौ पचासी अंकों के साथ ब्लैक बर्ड्स हैदराबाद की टीम ने दूसरा स्थान हासिल किया। गोवा दो सौ बयासी अंकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा।
बैंगलोर एक सौ सैंतालीस दशमलव पाँच अंकों के साथ पांचवें स्थान पर रही है। वहीं दिल्ली छठे स्थान पर रही है। इस बार कार रेसिंग में छह टीमों, बारह कारों और चौबीस ड्राइवरों ने भाग लिया। इस प्रतियोगिता में sports कारों ने ढाई सौ से तीन सौ किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ लगाई। पुलिस ने तीन दिन पहले इंडियन रेसिंग लीग के मौके पर यातायात प्रतिबंध लागू किया था। हुसैन सागर इलाके में ट्रैफिक डायवर्जन लागू किया गया था, जहां रेसिंग आयोजित की गई थी।
एचसीए के पूर्व सचिव शेषु नारायण ने आरोप लगाया है कि अजहरुद्दीन लंबे समय से चल आ रहे हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन पर दाग बन गए हैं।
उन्होंने आलोचना की है कि कार्यकाल समाप्त होने के बाद चुनाव नहीं कराने से एसोसिएशन को नुकसान हो रहा है। उन्होंने कहा है कि जो कोई अनियमितताओं के लिए भ्रष्टाचार में शामिल है, उसके खिलाफ कानूनी लड़ाई लड़कर हम एसोसिएशन की रक्षा करेंगे।
सिरिवेत्रेला सीताराम शास्त्री का व्यापक साहित्य पुस्तक विमोचन महोत्सव विशाखापट्टनम में भव्य रूप से आयोजित किया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति एन वी रामनाथ थे।
न उत्सवायस कवन पेरिटा लॉन्च किया गया। वक्ताओं ने एक महान लेखक के रूप में सिरिवेत्रेला श्रीराम शास्त्री की प्रशंसा की है, जिन्होंने तेलुगु साहित्य के लिए फिल्म देखने के लिए गीत लिखे। जिस तरह से सीताराम शास्त्री ने गीतों में तेलुगु शब्दों का इस्तेमाल किया गया वह अद्भुत है। उन्होंने सिरिवेत्रेला के गीतों की प्रशंसा की है, कई लोगों को प्रेरित किया और समाज को जगाया है।
चक्रवात मांडूस के असर से Telangana के कई जिलों में रविवार रात मध्यम से भारी बारिश हुई है। हैदराबाद के Khairatabad, Mehdipatnam, Attapur, Nampally, Banjara Hills, Panjagutta, Masab Tank, MJ market और अफजलगंज इलाकों में बारिश हुई।
Falaknuma, Rajendra Nagar, LB Nagar, Malkapet, Saroor Nagar, Charminar, Bahadurpura, Chandrayangutta, Karwan, Bandlaguda, Saidabad, Asif Nagar, Golconda, Uppal, Jubilee Hills, Gachibowli, Quthbullapur के कई इलाकों में बारिश हुई है। मेडचल जिले के नागारम नगर पालिका, घटकेसर नगर पालिका, कीसरा और घटकेसर मंडल में हल्की बौछारें पड़ी। आदिलाबाद जिले के कोमुरम भीम जिले के कोटाला, चिंताल मानेपल्ली, बेंजूर, पेंचिकलापेट और आसिफाबाद मंडलों में भारी बारिश हुई है। मौसम विभाग ने कहा है, अगले 12 घंटों में चक्रवात मांडूस के कमजोर पड़ने की संभावनाएं हैं। Telangana पर तूफान मांडूस का असर जारी रहा। मौसम विभाग ने कहा है कि इस महीने की 14 तारीख तक पूरे राज्य में मध्यम बारिश की संभावना है।
अत्तापुर इस्कॉन मंदिर के महाप्रबंधक सत्यनंदन हरिदास ने कहा है कि कार्यशाला का आयोजन इसलिए किया जा रहा है ताकि युवा सनातन धर्म को समझ सके।